hello everyone welcome to the savera classes in this video I will discuss about what is automation main objective of automation need of automation and elements of automation चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट अपॉल देखते हैं कि automation क्या होता है what is automation automation can be defined as the technology by which a process or procedure is accomplished without human assistance अगर असान सब्दों में कहें तो automation एक ऐसा टेक्नलोजी है जिसके द्वारा एक प्रोसेस या प्रक्रिया को human की सहायता से सहायता के बगएर पूरा किया जाता है it is implemented using a program combined with the signal that execute the instruction और सिस्टम यानि कि इसे कंट्रोल सिस्टम के साथ प्रोग्राम का यूज करके implement किया आता है जो कि दिये गए instruction को execute करता है अब बात आती है कि what is program कि वाट इज प्रोग्राम को में में सिम्पल वार्ड को प्रोग्राम इस ए शिद्ट ऊप इंस्ट्रक्शन्स जो कि प्रोग्राम किया होता है एक इंस्ट्रक्शन का एक समोह होता है कि हमें क्या क्या करना है कैसे करना है उसमें स्टेप दिया रहता है उसी करणी को काम करता है उसी प्रोग्राम बोलते हैं अब हम देखें कि नेक्स्ट टॉपिक अपना में अब्जेक्टिव ऑफ अटोमेशन जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज के टाइम में मार्केट हाइली कम्प्रिटिव है और हमरा जो लाइफ है वो फास्ट मुविंग लाइफ है तब इस समय में किसी भी कंपनी को सर्वाइब करने के लिए उसे फ्लेक्सिवल इफिसियन्ट और इसके साथ साथ कोस्ट इफेक्टिव भी होना पड़ेगा इसलिए आज के टाइम में अगर सर्वाइब करना है किसी भी मेनिफेक्टिरिंग इंडेस्ट्री को तो उसे आटोमेशन की आउसकता पड़ेगी तो उसी को देखते हैं हम देखते हैं कि में इंक्रीज प्रोड़क्टिव भी टी कैके मैं पता है कि हमें सीर्मेंट मिट करनी है मिट करनी होगे तो उसके लिए हमें प्रॉट्टिविट को इंक्रीज करना होगा औरना हम मार्बारेट लीडर बनने से पिशे हर आजाएंगे शेकेंड टू इंप्रोव क्वालिटी ओफ प्रोडक्ट हमें प्रोडक्टिविटी के साथ साथ प्रोडक्ट की क्वालिटी का भी ध्यान रखना है और इसे आमें इंप्रोव करना है सबसे इंपोर्टेंट है जो टू कंट्रोल कोस्ट ऑफ प्रोडक्शन या प्रोडक्शन कोस्ट हमें क्वालिटी के साथ साथ कोस्ट को भी मेंटेंग करना है कंट्रोल करना है अब हम देखते हैं नीड ऑफ ऑटोमेशन नीड ऑफ ऑटोमेशन के आव सकता क्यों पड़ी देखते हैं पॉइंट वाइज पाहला पॉइंट है में पॉडिव द्रnewस में समय फंटेशन गलती करता है स्वाथा एट तौ क्या ओता कि मैन्मल मेशीन पर प्रेक्शन काम आठीम हनल तो क्या होता है कि मिंस्टे है होते रहती है उससे क्या होता है मेरा प्रोडक्ट जा टैशन अनुम्हां तो मेरा क्या हुआ, material का wastage हुआ, material wastage हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, कि मेरा rejection हो गया material का, तो हमें इसको reduce करने के लिए, हमें automation की ओसकता पड़ती है, सेकेंड है, टू, इंक्रीज, प्रोड़क्टिवीटी, टू, इंक्रीज, प्रोड़क्टिवीटी, अब हमें production बढाना है, तो बढाने के लिए हमें, automatic machine की ओसकता पड़ेगी, पड़ेगी, क्यों, क्योंकि human में, बहुत सा सेटिंग टाइम से लेकर, समान यहां सहां ले जाना, लाना, उसमें manage करने में तो प्रोड़म आती है, तो क्या करते हैं, कि हम automatic machine लेते हैं, उसमें प्रोग्राम करते हैं, और उसे प्रोग्राम के recording हो, machine काम करता है, मालीज हमें करना है, मास प्रोड़क्शन हमें करना है, मास प्रोड़क्शन होता क्या है, कोई भी एक आइटम, कोई एक पार्ट को हम, एक large amount में quantity में बनाएंगे, उसे बोलते हैं, मास प्रोड़क्शन, जिसमें क्या करना है, एक बार, एक machine पर हमने program set कर दिया, उससे हमने 1000, 2000, 4000, जितना पिछ निकालना निकाल लिया, तो उसमें हमें बार बार प्रोड़क्शन चेंज नहीं करना पड़ेगा, तो हम असानी से मास प्रोड़क्शन कर लागे, और इससे मे गुड़, क्वालिटी ओफ प्रोड़क्शन, जब human का इंडिफेल कम रहेगा, तो machine अपने आप चलती रहेगी, जो उसमें प्रोगाम किया गया है, तो उसमें क्वालिटी आटोमेटिक इंप्रूब होते जाएगा, जो हमें फाइनली चाहिए, नेक्स्ट, टू रिड्यूस प्रोड़क्शन कॉस्ट, हमें क्या करना है, कि कॉलेटिव इंप्रीज करना है, इरर भी कम आने चाहिए, वासासे प्रोड़क्शन कॉस्ट भी कम करना है, इसका कम करने के सबसे बेस्ट उपाय क्या है कि हम जब भी productivity को increase करेंगे जब ला इसके लपर कोई परणट वाएंगे तो उसका जो production cost है automatic क्या होगा कम हो जाएगा तो इस तरह हम automatic machine से automation से production cost को reduce कर देंगे ज़ो हमरा ultimate अपना गोल है next है to गाव हमें कोस्ट को डिडूस करना है तो इसमें एक फेक्टर यह आता है कि हम कितना कम से कम लेवर में अधिक सभी काम कराते हैं तो कम से निवर में अधिक काम कराने के लिए आपको तो अटमेटिक मसीन पर ही जाना पड़ाओ किको हाँ मसीन अधिक काम करती हैं में लेवर काम क्या है समान ले जाने समान अड़ानावाह से बाक्य जो जितना अपर्व Merry में की है तो जब लेवर कम रहेंगी तो उनके कहर्चा काम आएगे जब जो खर्चा कम आएगा तो मेरा अबर और पर जो कॉस्ट परता है प्रडक्षन कोस्ट वो कम हो जाएगा ठीक नेक्स्ट टू रिडॉक्षण इन इसको बोलते हैं MLT manufacturing lead time यह बहुत ही important term है production में या manufacturing में यह क्या होता है कि किसी भी product का manufacturing में लगा टोटल सामें उसका manufacturing lead time कहलाता है कि अगर कोई parts है माली सब्सक्राइब यह pain है यह pain बनने में अगर लग रहा है दो मिनट तो क्या होगा इसका manufacturing lead time है टू मिनट हो जाएगा तो हम जितना कम से कम इसका time करेंगे उतना हम दिये कि आवर में अधिक प्रॉड़क बना लेंगे अगर माली जाक एक घंटा में बनता यह एक कर लगता दो मिनट तिस प्रॉड़क बना अगर देव मिनट कर दिये तो मैं production अधिक हो जाएगा तो हमें manufacturing lead time को क्या करना है कम करना है जो किस से होगा automation से होगा और एक और लास्ट जो है मेरा वह सेफ इंवर्मेंट हमें सब कुछ करते करते यह भी देखना है कि हम जहां काम करते हैं जहां हमारी employee काम करते हैं वह इंवर्मेंट कैसा है कहने की मतलब कि अगर manual machine पर काम कर रहे हैं तो हमें 12 machine पर जाना पड़ेगा तो कभी क्या होती है कि मिसेप्णिंग हो जाती है तो उसको देखते हुए हम क्या करते हैं कि machine को अगर आटमेटिक कर दिये तो ज़्यदा आटमेटिक मसीन क्या होती है वो जोटती है जैसे से लेट मसीन है तो काम करती है जब अपना द्रवाजा बंद है उसका अपना काम कर रहे है तो कोई दिकत नहीं है पॉल्यूशन कम होता है यह सब देखते हुए आज की टाइम में इंवार्मेंट को विश्यफ रखना बू जुड़ी है इमन के प्रपस से भी और इंवार्मेंट के प्रपस से भी अब हम यह मोग देख लिए नीड ओफ ऑटो मेंशन अब हम चलेंगे आगला टोपिक है क्या है एलिमेंट ओफ एलिमेंट ओफ ऑटो मेंशन इसमें तीन तरह का बेसिक इलिमेंट होता है फिर्स्ट है पावर सोर्स सेकंड है ओटो मेंटिक मसीन उठाड है कंट्रोल सिस्टम यह तीन मेंटिक है जो अटो मेंशन में हमें देखने को मिलता है तो में देखते हैं वन बाई वन फर्स्ट है पावर सोर्स है आपने देखते हैं अटो मेंट इस्तुम इस इसे एँ तो अपरेट अपरेट वज़ एंड पावर इज रिक्वाइड टू ड्राइब दा प्रोसेस यानि कि अगर इसे हम कहें कि किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए पावर सोर्स की और सकता पड़ती है और हमें पता है कि पावर सोर्स के रूप में इलेक्रिसिटी सबसे टॉप पर आता है दा प्रिंसिपल सोर्स ओफ पावर इन ऑटोमेटेड शिस्टम इज इलेक्रिसिटी ऐसे नहीं किसके लाव और पावर सोर्स नहीं है और भी है जैसे कि फॉसल फ्योल से है वाटर से है विंड से है शोलर से है है लेकिन अभी जो अधिकतर हूज हो रहा है हमारा लिक्षटी से ही हो रहा है अब हमारा सेकेंड है अगर ऑटोमेटिक अगर मसीन यह कई तरह की होती है जैसे कि हमें मैनुफेक्ट्रिंग करना है तो उसके लिए इसके लिए मेरा मसीन है अगर हमें इंस्पेक्शन करना है तुसके लिए मरा ऑटोमेटिक अगर हम एक जगा से दूसरे जगा ले जाना है तो सभी को मिला कर रहा कि उट्मेटिक मसीन हम देखते हैं बारी बारी से पहला है फ़र्ष्ट है किस काम के लिए फोर मैनुफेक्ट्रिंग डिफरेंट टाइप्स ओफ मसीन पार्ट्स ये कुन बनाएगा ये बनाएगा आटोमेटिक मसीन सेकेंड है हमेरा पार्ट बन गया आप क्या करना है इसके क्या करेंगे फोर्ट क्वालिटि कंट्रूल इसके लिए क्या हूं सा मसी उच करेंगे ऑटोमेटिक इंस्पेक्शन शिस्टम फिर असेंबली करना हमें तो फोर असेंबली ओफ डिफ्रेंट पार्ट्स क्या हो जागा ऑटोमेटिक असेंबली सिस्टम हमें सेंध्य इंडजेगे समान ले जाने क्या हो सकता परती है तो उसके लिए क्या होता है इंडश्षियल रोबोट होता है तो इसे काम क्या है टू पिक यंड प्लेस्ट या कनभेयर बेल्ट हो गया डिफरेंट पार्ट्स और आइटम्स यह क्या है इंडस्ट्रियल रोबोट यह हमारे आटोमेटिक मशीन में सबाते हैं अब नेक्स्ट हमारा क्या है कंट्रोल सिस्टम थर्ड नमबर है मरें कंट्रोल सिस्टम यह मिलें दो तरह का होता है एक ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम दूसरा क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम फ़र्च देखते हैं हम लोग क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम इसी के एक और नाम है वह इस लिखते में इट इज आल्सो नोन एज इस फीड़बेक कंट्रोल सिस्टम इसमें क्या होता है इस वन इन विच आउटपूट आउटपूट वेरियेवल्स इज कंपेड विच आइन इन इन पूट पारामीटर इसमें क्या होता है क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम या फिड़बेक कंट्रोल सिस्टम में कि जो मरे आउटपूट वेरियेवल है उसको इन पूट पारामीटर से क्या करते हैं कंपेड करते हैं कि हमने क्या दिया था यम्में क्या मिला ठीक यह क्यों करता है यह काम करता है फिडवेग हम देखते हैं इस को कंट्रोलर को दिया इससे कहां गया इनलाइजर को गया एक्चुएटर को गया इस तरह अपना प्रोसेस हुआ फिर मेरा क्या मिला आउटपूट वेरियेबल्स तो जो आउटपूट वेरियेबल्स मिला यह है इसको हम जोड देते हैं फिर्वेक सेंसर से सेंसर से से हमने कनेट कर दिया और यह बताता है फिर्व educator कि की आउटपूट मिला किसको गन्ट्रोलर को इशके इसे पास इंपुट के भी ऑडिया है और हमने क्या आउटपुट दिया ना है तो इसलिए क्लो सिस्टेम में क्या होता है कि इनपुट परामेटर को आउटपुट वेवल्ब से कम्पेट करता है लेकिन अगर बात कि हम ओपन सिस्टम का अगे बढ़ते हैं शेकंड इसमें जो है ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम इट ओपरेट्स विदाउर लूप जैसे यह मेरा क्लोज लूप है इसमें अगर हम फीडबेक वाले सेक्षन को हाइट कर दें तो मेरा यह हो गया ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम जाए इन्पूट परामिटर दिया गया है अपना प्रोसेस होकर आउट्पूट मुझे मिल गया लेकिन इस आउट्पूट को पता नहीं है इन्पूट ही कितना ओपूट गया इसमें कोई फीडबेक नहीं दे रहा है त्य हो गया ओपन लूप फीडबेक दे रहा है तो प्लोज लूप हो गया इन दिस केस दा कंट्रोल ओपरेट्स विदाउट मेजरिंग दा आउट्पूट वेरियेबल्स वही किसमें जो कंट्रोल है बीना मेजर किये हुए आउट्पूट वेवल का काम करता है अब हम देखते हैं किसमें कौन-कौन सा इसका इलमेंट है किसमें कौन-कौन सा इलमेंट है तो सबसे इलमेंट है वह क्या है सेंसर सेंसर क्या होता है एक सेंसर इज आ ट्रांस ड्यूसर वीच इज डिवाइस that convert a physical variables of one form into the another form other form other form क्या होगा इसका signal that is more useful for given application अगर असान भशाम बात करें तो सेंसर किसी भी ऑटोमेटिक सिस्टम का फर्स्ट इंपोर्टिन इलमेंट होता है यह वह इंस्टुमेंट है जिसकी सहायता से physical variable को भाचाना जाता है तथा उसे सिग्नल में इसमें कंवर्ट किया जाता है नेक्स्ट है एनलाइजर एन इनलाइजर इज आ इनलाइजर आलाइजर एन इनलाइजर is a equipment used for analyzed data डाटा गीवेन या गीवेन या गीवेन कोलेक्टेड हो गया आपका डाटा वीच इज कोलेक्टेड फ्रॉम दफ सेंसर यह करता है एनलाइजर एक ऐसा एकूपमेंट है जिसका उपयोग सेंसर से प्राप्त डाटा को एनलाइज करने के लिए किया आता है आगे देखते इसमें इट एक्जामिन दा गीवेन डाटा एंड फर्दर फोर्दा नेक्स्ट अस्टेब यह क्या करता है कि यह डाटा को इनलाइज करके नेक्स्ट अस्टेब के लिए प्रषीड करता है फर्दर प्रषीड फर्दर प्रृसीड नेक्स्ट अस्टेब करता है जैसे कि अगर एक्जाम्पल से समझें हम बात को तो बार कोड रीडर हमने यह मसीन देखा है कहां पर शॉपिंग कंप्लेक्स मॉल वहां पर क्या होता है कि जब हम बिल्लिंग के लिए आते हैं तो हमरे प्रोड़क्ट को वह स्कैन करता है मसीन से तो कि जो भी कोड दिया रहता है उसकोड को मसीन जो रिडर है क्या करता है और इससे बिल बनता है तो यह कि अनलाइज किया और इसको सिस्टम में फर्दर आगे अगले स्टेप के लिए प्रसेड कर दिया नेक्स्ट इसमें अब एक्टुएटर अगला इसमें इलिमेंट जो है, ओक्या है, एक्चुएटर, an एक्चुएटर, is a hardware device, that, converts a controller command system, इन्टू अ चेंज इन फिजिकल पारामीटर एक चुटर क्या करता है एक ऐसा हाड़वेर डिवाइस है जो कंट्रोलर के सिगनल को फिजिकल पारामीटर में चेंज करता है एक तीन तरह की मनली होता है फर्स्ट है इलेक्ट्रिकल एक्चुएटर सेकेंड है हाइड्रोलिक एक्चुएटर और ठर्ड है अखेंगे नुमेटिक एक्चुएटर हाँ में बसे इसके बाराना हम पौर्णद है क्योंकि आट्योमेंचन में सबसादीक यह इसीका होता है उलेक्ट्रिक एक्चुएटर का और सबसे से कॉमन भी होता है इलेक्ट्रिकल एक्चुएटर इसमें एक्जाम्पल देख लिए क्या क्या होता है इलेक्ट्रिक मोटर सुलेनोयड एंड रीले सबसे हैं इलेक्ट्रिक मोटर क्या होता है इससे काम क्या है इलेक्ट्रिक मोटर कंवर्ट्स इलेक्ट्रिकल पावर इन्टू दा कहां पर मेक्ट्रिक मोटर इलेक्ट्रिक मोटर को मेक्ट्रिक पावर में कनवर्ट करता है उत्ते लिए सुलेनोयड क्या होता है हम सबने पढ़ा है फजिक्स में कि किसी व्युक्षाएर पर हम जो को लपेटते हैं और उससे जब करेंट को पास करते हैं तो इलेक्ट्रो मेंगनेटिक वह क्या करता है इलेक्ट्रो मेंगनेट की तरह बेहब करता है और इसका जो में फंक्सन हो क्या है इट कंवर्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी इन्टू दा लीनियर अ मेकेनिकल मोशन तो जब इलेक्ट्रो मेंगनेटिक अब करता है इसके बात क्या करता है इलेक्ट्रो मेंगनेकल मोशन में convert करता है और last इसका है रीले कुछ नहीं एक switch है Relay ऑजे electric operated switch, यह electric operated switch होता है जिसका काम जिसका वर्क सरकीट को on और off करने के लिए होता है तिस तरह हमने element of automation देख लिया तो इस तरह आज के topic में हमने क्या क्या देखा automation क्या होता है उसका objective क्या है उसके need क्या है और उसके element क्या है हम अगले topic में देखेंगे types of automation और उसके application हट टाइप के अप्लिकेशन एंडवाटेंच क्या है और डिसडवाटेंच क्या है उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा वीडियो लगा होगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सस्क्राइब किजिए और